फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो वीडियो है उसे शुरू करने से पहले मैं आप सबको स्पॉइलर वार्निंग देना चाहूंगा mirzapur सीजन वन के लिए एंड game of thrones के लिए भी। यार ये अमेज़न वाले जो शॉर्ट क्लिप जो डाल रहे हैं mirzapur season 2 के, उसके वजह से mirzapur season 2 को लेके जो एक्साइटमेंट लेवल है वो और भी ज्यादा बढ़ रहा है। पहले भी जो उन्होंने जो लेटर का जो वीडियो डाला था मुन्ना भैया का, पापा प्राउड होंगे आप, जो डेढ़ मिनट का जो वीडियो था उसमें मुन्ना भैया अपने काइंड ऑफ कालीन भैया को एक लेटर लिख रहे हैं जहां पे वो उनकी जो फीलिंग्स है या उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है उनको बता रहे हैं कि कैसे वो चाहते कि कालीन भैया उनके वजह से प्राउड फील करे। कमाल का वीडियो था and best marketing from Amazon. And इसको लेके मैं एक क्विक अनाउंसमेंट करना चाहूंगा mirzapur को लेके कि कल मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ऐसा वीडियो डाल रहा हूं mirzapur को लेके जो आप सबको बहुत पसंद आएगा। So stay tune. Anyways point पे आते हैं, ये जो नई शॉर्ट क्लिप जो आई है जिसमें था कि gaddi par kaun baithega, जिस शॉर्ट क्लिप की शुरुआत होती है जहां पे कालीन भैया एक डायलॉग से शुरुआत करते हैं एंड हमें इस शॉर्ट क्लिप देख के ये पता चलता है कि ये जो शॉर्ट क्लिप है इसमें जो mirzapur की जो गद्दी है उसमें तीन लोग mirzapur के गद्दी के पीछे है एंड वो है मुन्ना भैया, Sharad and of course Guddu भैया। और जैसे कि मैंने मेरे पहले के दोनों वीडियो में कहा था कि मुन्ना भैया एंड शरद दोनों साथ में तो जरूर आएंगे, बट उन दोनों के बीच में टेंशन होगा mirzapur के गद्दी को लेके, पॉलिटिक्स होगी। और मुझे एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी लग रही है कि शायद ये जो प्रोमो है उसको जस्ट हाइप करने के लिए बनाया हो या बहुत ही ज्यादा ऐसा मिसलीडिंग ऐसा हो सकता है ये प्रोमो, क्योंकि इस प्रोमो में आपको सिर्फ तीन कैंडिडेट ऐसे दिखेंगे जो गद्दी पे बैठना चाहते हैं, बट क्या पता रियलिटी में शायद गोलू का जो कैरेक्टर है वो भी इस गद्दी पे आ सकती है। एंड ये जो मैंने जो नया प्रोमो जो देखा उससे मुझे कंप्लीटली ऐसे game of thrones के जो शो था उसकी याद आ गई। जैसे ये जो game of thrones जो शो था वहां पे जो कंप्लीटली अनप्रेडिक्टेबल ऐसा शो था, जैसे वहां पे जो थ्रोन को लेके एक्साइटमेंट थी कि थ्रोन पे कौन बैठेगा लास्ट के जो सीजन था उसमें, तो ऐसे ही यहाँ पे ऐसी वाइब आ रही है मुझे कि यहाँ पे वो लोगों ने क्यूरियोसिटी मेंटेन की है कि गद्दी पे mirzapur कौन बैठेगा। जैसे वहां पे game of thrones था तो यहाँ पे ऐसा गेम ऑफ गद्दी जैसा लग रहा है मेरे को। I know I know बहुत ही बैड जोक था, बट मैंने ये जो Mirzapur and Game of Thrones की जो सिमिलैरिटी है दोनों शो में वो फर्स्ट टाइम नहीं नोटिस की है। एनीवेज मैं अभी आप सबको बताता हूँ कि जो mirzapur का जो सीजन वन था एंड game of thrones जो शो है उसमें मैंने अभी तक कितनी सिमिलर चीजें नोटिस की हैं। तो सबसे जो ऑब्वियस चीज है वो है रेड वेडिंग। जो game of thrones का जो शो में जो फेमस रेड वेडिंग का जो था, जो सीक्वेंस था, वैसे ही हमने यहाँ पे नोटिस किया mirzapur का जो सीजन वन है उसके लास्ट एपिसोड में। जैसे रेड वेडिंग जो थी जहां पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स को धोखे से मारा गया था, वैसे ही यहाँ पे मुन्ना भैया जो है वो बबलू और स्वीटी जैसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स को मारते हैं। एंड जैसे रेड वेडिंग में जो रॉब स्टार्क जो थे उनकी जो क्वीन थी जो प्रेग्नेंट थी उसको भी मारा गया था, वैसे ही यहाँ पे mirzapur में मुन्ना भैया स्वीटी जो प्रेग्नेंट होती है उसको भी मार देते हैं। फिर जो बाबूजी एंड बीना के बीच का जो सीक्वेंस है जहाँ पे जो बाबूजी जो है वो बीना से फोर्सफुली राजा का जो प्राइवेट पार्ट है उससे कट करवाते हैं, वैसे ही game of thrones का जो शो है वहां पे जो थियोन ग्रेजॉय का जो कैरेक्टर था उसका भी प्राइवेट पार्ट कट होता है। फिर जो बाबूजी एंड जो बीना के बीच में जो इंटीमेट सीन होता है, वैसे ही हमें टिरियन जो है game of thrones शो में उनके जो फादर जो है टाइविन, उनके बीच में एंड उनकी जो टिरियन की जो गर्लफ्रेंड है उसके बीच में दिखाया गया है। तो ऐसी ही कुछ सिमिलरिटीज मैंने नोटिस की दोनों शोज में। एंड मेरा पॉइंट यहाँ पे ये कि जो दोनों शोज है game of thrones and Mirzapur, वो दोनों ही कंप्लीटली अनप्रेडिक्टेबल है। तो आप प्रोमो से ऐसा प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि गद्दी पे कौन बैठेगा, गद्दी पे मुन्ना भैया बैठेंगे, शरद बैठेगा या गुड्डू भैया बैठेंगे, क्योंकि इस सीजन में कुछ भी हो सकता है, शायद कोई दूसरा ही कैरेक्टर गद्दी पे बैठ सकता है। So guys thanks for watching. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को डेफिनेटली लाइक कर दो। एंड जैसे कि मैंने आपको बताया कल मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ऐसा वीडियो लेके आ रहा हूं mirzapur को लेके, तो stay tuned for that. And मैं आपसे मिलूंगा कल के वीडियो में। Thank you.
Shut up and sit down.